नमस्कार मैं हूं निकिता प्राइम नीज 24 में खबर गजरौला से है जहां प्राथमिक विध्याले में प्रदेश सरकार की नियम खुंटी पर रख बच्चों से बरतन साफ कराए जा रहे हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आपने प्रदेश सरकार की इस लोजना के बारे में काफी सुना होगा लेकिन एक प्राथमिक विध्याले में इसका बिल्कुल ही उल्टा कर दिया गया है कि बेटी को स्कूल भेजो और बरतन साफ कराओ प्रदेश सरकार बच्चों का भविष्य उज्वल बनाने के लिए शिक्षा पर लाखो रुपे खर्च कर रही है लेकिन शिक्षकों को कोई फिक्र ही नहीं एक ऐसा ही वाकिय सामनी आया है जहां एक स्कूल में बच्चों से बरतन साफ कराओ जा रहे हैं विकास खंड गजरोला के ग्राम तिगडी के प्राथमिक विध्याले में पढ़ाई के दोरान बच्चों से मिड़े मील खाना खाने के बाद बरतन साफ कराए जा रहे हैं इस सम्मन्थ में जब स्कूल के शिक्षकों से पूछा गया तो वे कोई ठोस जवाब नहीं दे पाई बिस्पत वार को प्राइम नियूस 24 की टीम जब दुपहर को तिगडी के प्राथमिक विध्याले में पहुँची तो वहां नजारा कुछ और ही देखने को मिला पढ़ने वारे बच्चे के पढ़ाई करने के स्थान पर हैंट पंप पर बरतंध होते दिखाए दिये जिसमें अध्यापिका बच्चों को बरतंध होने का आदेश दे रही स्वयम खड़ी हैं जो बरतंद बच्चे धो रहे थे उसमें विध्यादियों ने मिड़े मील खाना खाया था पूछने पर पता चला कि वह रोजाना मिड़े मील खाने के बाद बरतंद होते थे इस संबंध में जब स्कूल के स्टाफ से पूछा गया तो वह ठोस जवाब देने में नकाम रहे उन्होंने कहा कि हमारे यहां कोई सफाई कर्मी नहीं है इसलिए बच्चे ही अपने आप बरतंद होते हैं स्कूल के शिक्षक इस संबंध में कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया इससे पहले भी प्राथमिक विध्यालों में बरतं धोने ज़ाडू लगाने मैदान की सफाई आधी का मामला सामने आ चुका है प्राइम नियूस 24 के लिए गजरॉला से प्रदीब कुमार की खास रिपोर्ट